हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा Agrimin-i Bolus के बारे में, जो एक विरबे कंपनी की आती है, जो chelated minerals, vitamins and organic nutrients for animal feeding के बारे में, प्रोबायोटिक भी आती है। इसके बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा कि ये जो Agrimin-i Bolus है ये आपके पशुओं में कितनी डोज देनी चाहिए, क्या आपके पशु में क्या बेनिफिट देती है, इसके बारे में डिटेल से बताऊँ। बड़े पशु में कितनी डोज देनी चाहिए, छोटे पशु में इसकी कितनी डोज देनी चाहिए, यानी इसके बारे में आज आपको डिटेल से बताया जाएगा कि ये बोलस आपके पशु में क्या क्या काम करती है। क्योंकि मेरे पास बहुत ऐसे मैसेज आ रहे थे कि सर Agrimin-i Bolus के बारे में हमें डिटेल से वीडियो बना करके दें, ये हमारे पशु में क्या क्या काम करती है। तो मैं ज़रूर इसके बारे में डिटेल से बताऊंगा। यदि वीडियो लंबी भी होगी तो वीडियो को आप स्किप करके मैं देखना, वीडियो को पूरी देखना। वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज आपको मिल जाएगा। देखो ये क्या है, बोलस है, Chelated Minerals Bolus है। तो इसका प्रयोग यदि आपके पशु में किसी भी प्रकार की यदि मिनरल डिफिशियंसी है पशुओं में, तो आप अच्छा फ़ायदा पा सकते हैं। जो यदि आप प्रयोग करते हैं, जो मिनरल मिक्सर पाउडर प्रयोग करते हैं, उनसे अच्छा ही रिजल्ट देखने को मिलता है, क्योंकि ये ट्रेस मिनरल्स हैं। देखो ज़्यादातर इसको प्रयोग किस में किया जाता है, ज़्यादातर पशु में इसके अंदर तब प्रयोग किया जाता है जब कोई पशुपालक कहता है कि हमारी जो गाय भैंस है वो हीट में नहीं आ रही है, बोल नहीं रही है। तो इसका मतलब ये नहीं कि ये सिर्फ और सिर्फ जो Agrimin-i Bolus है ये हीट में ही पशु को हीट में लाने के लिए प्रयोग की जाती है। देखो सबसे पहले तो मैं आपको डिटेल से बताने की कोशिश करूँगा। यदि आपके पशु में किसी भी प्रकार की यदि मिनरल्स डिफिशियंसी है, यदि आपने जो सिंपल जो पाउडर आप अपने पशु को दे चुके हैं, फिर भी यदि आपका पशु हीट में नहीं आ रहा है, तो हो सकता है कि आपके पशु में जो ट्रेस मिनरल्स हैं उनकी डिफिशियंसी है, ज़्यादा ज़रूरत हो आपके पशुओं में मिनरल्स की। और कई इस प्रकार के जो टेबलेट, हार्मोनल प्रो प्रॉब्लम यदि आपके पशु में हो जाती है, वो भी इंजेक्शन वो टेबलेट यदि आप दे चुके हैं, फिर भी यदि आपका पशु हीट में नहीं आता है, हीट में नहीं आ रहा है, बहुत बड़ी समस्या पशु पालकों के लिए, तो उस स्थिति में आप जो एग्रीमिन आई जो ये बोलस आती है, इस बोलस का प्रयोग आप उन पशुओं में करा सकते हैं जिन पशुओं के अंदर इस प्रकार की यदि दिक्कत है। यदि आपका पशु लंबे समय तक ब्याने के बाद में, यदि आपका पशु 45 दिन यदि ब्याने के बाद यदि 45 दिन के अंदर अंदर यदि आपका पशु हीट में नहीं आता है, तो आपको उसे ज़रूर जो Agrimin-i Bolus है वो स्टार्ट कर देनी चाहिए, ताकि आपका पशु 2 महीने के अंतराल में हीट में आ जाए और साथ ही साथ वो ठहर भी जाए, यानी उसको आप एआई व नेचुरल गर्भाधान भी करवा सकते हैं। कराने के बाद में आपका पशु ठहर भी जाए। यानी यदि आपके पशु में किसी भी प्रकार की जो यदि कंसेप्शन रेट बढ़ानी है यदि आपका पशु को, तो भी आपके पशु में अच्छा रिजल्ट देती है। देखो ये इस तरह की बोलस आती हैं, एक जो पत्ता होता है उसके अंदर 7 बोलस आती हैं। कितनी डोज देनी चाहिए वह भी मैं आपको बताऊंगा पहले, लेकिन आपको ये बताऊंगा कि ये कौन कौन से डिजीज़ के अंतर्गत प्रयोग की जाती हैं।
आपने बहुत सी इस प्रकार की कटिया बच्चियाँ देखी होंगी, प्रॉपर हीट में नहीं आती हैं। यदि हीट में भी आ जाती हैं तो उनकी जो बच्चादानी व गर्भाशय का आकार यदि छोटा होता है तो कई बार यदि जो आपके पास यदि वेटरनरी डॉक्टर आते हैं या प्रैक्टिशनर आते हैं तो वो जब चेक करते हैं तो कहते हैं कि आपके पशु की जो बच्चेदानी है वो छोटी है या गर्भाशय का आकार है वो छोटा है। तो आप उस पशु में इस प्रकार की यदि दिक्कत है तो आप जो Agrimin-i Bolus आती है इसका प्रयोग उनमें कटिया बच्चिया ही पर जो है उनमें आप इसका प्रयोग करवा सकते हैं, अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और देखो ये बोलस है, ये उन पशुओं को देनी होगी जब यदि आपके पशु में इस प्रकार की यदि दिक्कत है। यदि इसका मतलब ये नहीं कि यदि आपके पशु में सिर्फ ये हीट में लाने का ही काम करती हैं, इसके अलावा भी यदि आपके पशु में किसी भी प्रकार की यदि फर्टिलिटी में तो काम करती करती हैं, साथ ही साथ यदि आपके पशु में जैसे दूध देने वाले जो पशु हैं तो उनका दूध भी बढ़ाती हैं। जिस प्रकार से यदि आपका पशु दूध दे रहा है, यदि आप उसका दूध बढ़ाना चाहते हैं, कई इस तरह के यदि आप जो जो कैल्शियम और लिक्विड दे चुके हैं तो भी यदि आपको प्रॉपर यदि मिनरल्स उन पशु में यदि डेफिशिएंसी हो गई है, जो ज़्यादा दूध देने वाली जो गाय हैं भैंस हैं उसमें क्या होता है कि जो दूध के साथ हैं जो मिनरल्स हैं वो दूध के साथ बाहर निकल आते हैं, तो उनकी पूर्ति के लिए भी आप जो ये एग्रीमिन आई आती हैं, ये जो बोलस आती हैं, इनका प्रयोग उन पशुओं में भी करा सकते हैं। यानी ये आपके पशुओं का दूध बढ़ाने में भी बहुत अच्छा योगदान देती हैं। यदि आपका पशु खाना पीना भी कम कर रहा है तो अच्छा खाना पीना भी आपका पशु सुचारू रूप से भी करता रहेगा, उसमें भी ये मददगार होती हैं, क्योंकि ये आपके पशुओं के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प होती हैं, क्योंकि इसमें इस तरह के न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो कि आपके पशुओं के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट देते हैं। यदि आपके पशुओं को यदि प्रेगनेंसी में भी देना चाहते हैं, यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है, यदि उसे देना चाहते हैं तो भी आप दे सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आप नॉन प्रेग्नेंट को दे सकते हैं, यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है तो भी आप उन पशुओं को दे सकते हैं। देखो इसकी डोज कितनी देनी चाहिए। यदि आप अपने पशुओं को यदि हीट में लाना चाहते हैं तो लगातार आपको ये जो एक पत्ते में सात बोलस आती हैं तो लगातार आपको 21 से लेकर के 28 दिन तक कंटिन्यूटी आप ये बोलस उन पशुओं को देनी चाहिए जो बड़े पशु होते हैं। यानी बड़े पशुओं को आपको ये एक बोलस पर डे के हिसाब से 21 दिन से लेकर के 28 दिन तक उन पशुओं को दें, बहुत ही अच्छा बेनिफिट मिलेगा। यदि आपका पशु बीच में यदि हीट में आ जाता है, हीट के लिए दे रहे हैं, हीट में आ जाता है तो भी आप उसको सुचारू रूप से चालू रखें, एआई करवा दी चालू रखें, बंद न करें, नेचुरल गर्भाधान करवा दिया है फिर भी आप उसे चालू रखें। जिस प्रकार से यदि आप ये बोलस दे रहे हैं और यदि आपका पशु 10 दिन बाद में यदि हीट में आ गया है तो आप लगातार 10 दिन बाद में भी आप कंटिन्यूटी इस बोलस को स्टार्ट रखें। इससे क्या है कि आपके पशुओं की कंसेप्शन रेट बढ़ती है और आपके पशुओं का प्रेगनेंसी जो शेप है उसकी जो टाइमिंग है वो भी ज़्यादा बनती है और आपका पशु रिपीट होने के चांस हैं वो बहुत कम होते हैं यदि आपके पशु में किसी भी प्रकार की यदि मिनरल्स डेफिशिएंसी है तो पूरी की पूरी पूर्ति कर देगी।
जैसे छोटे भेड़ बकरी हैं, छोटे जानवर हैं, यदि आप उन्हें देना चाहते हैं, यदि कटिया बच्चे हैं, यदि उनको भी देना चाहते हैं तो भी आप उन्हें हाफ बोलस पर डे के हिसाब से दे सकते हैं। यानी आप छोटे जो स्मॉल एनिमल्स हैं उन्हें हाफ बोलस पर डे के हिसाब से वही लगातार 20-21 दिन से लेकर के 28 दिन तक यदि आपको देखो अच्छा रिजल्ट लेना है। इसका मतलब नहीं कि आप ये सात बोलस दे करके आप अच्छा रिजल्ट पा सकते हैं। यदि आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट लेना है तो कंटिन्यूटी आपको देना ही होगा यदि प्रॉपर लेना है। अब हमने आपको जहाँ तक बताया प्रेगनेंसी सेफ है, प्रेग्नेंट पशुओं को भी दे सकते हैं, नॉन प्रेग्नेंट को भी दे सकते हैं। ये आपके पशुओं के लिए फर्टिलिटी का भी काम करती है, साथ साथ आपके पशुओं में कंसेप्शन रेट को भी बढ़ाती हैं। जहाँ तक हो सकता है मैंने आपको डिटेल से बताने की कोशिश की है कि Agrimin-i Bolus क्या काम करती हैं। देखो इनकी सात बोलस की जो एमआरपी आपको दिख रही है वर्तमान में ये एमआरपी है, और यदि फिर क्या इनकी बढ़ भी सकती है। जैसे यदि आप दो महीने बाद में, चार महीने बाद में ये वीडियो देखते हैं तो इसकी रेट बढ़ी हुई भी मिल सकती है, लेकिन सात बोलस की एमआरपी एक सौ पिचासी के लगभग आती है, यानी आपको डेढ़ सौ रुपये के लगभग ये जो बोलस है इसका खर्चा होता है। यदि आप कंटिन्यूटी इक्कीस से अट्ठाईस दिन देते हैं तो आपको पाँच सौ छः सौ रुपये का खर्चा होता है, लेकिन पाँच सौ छः सौ में आप उससे भी ज़्यादा बेनिफिट आप अपने पशुओं में कमा सकते हैं। यदि आपको इस तरह की यदि और भी वीडियो चाहिए एग्रीमिन आई के अलावा और भी जो बहुत न्यूट्रिएंट्स हैं उसके बारे में वीडियो चाहिए तो भी आप नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। रही बात ये बोलस आप अपनी भेड़ बकरियों को भी, सुअर को भी वो दे सकते हैं, यानी लगभग लगभग एनिमल्स को आप इन, इन जो बोलस आती है इसका प्रयोग करवा सकते हैं। यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट्स में और मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। यदि आपने अभी भी इस चैनल को यदि Subscribe नहीं किया है तो Subscribe जरूर कर लें, उसका कोई पैसा लगने वाला नहीं है, बट आपको बहुत ही अच्छी और प्रॉपर नॉलेज आपको आने वाले समय में इस चैनल पर ऐसे ही मिलती रहेंगी। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।